You're thinking of what you did for me.
आप सोच रहे हो कि आपने मेरे लिए क्या किया?
Many years ago on my birthday,
कई सालों पहले जब मेरा जन्मदिन था,
I asked the Lord for a word.
मैंने प्रभु से एक वचन मांगा
And what I got was this.
और मुझे प्रभु से ये मिला।
In Luke chapter 10.
लूका इसका दसवां अध्याय।
Don't rejoice, verse 20, that demons are subject to you, but rejoice that your name is written in heaven.
लूका दस उसका बीस वचन तो अभी इससे आनंदित मत हो कि आत्मा तुम्हारे वश में है या दुष्ट आत्माएँ तुम्हारे वश में है, परंतु इससे आनंदित हो कि तुम्हारे नाम स्वर्ग पर लिखे हैं।
Think of those two things.
इन दो चीजों के बारे में सोचकर देखिए।
Demons are subject to me in the name of Jesus.
यीशु मसीह के नाम में दुष्ट आत्माएँ मेरे अधीन है, मेरे वश में है।
Zac Poonen has done something.
अगर ऐसा है तो Zac Poonen ने कुछ किया है।
My name is written in heaven.
मेरा नाम स्वर्ग में लिखा है, मैंने उसके लिए कुछ नहीं किया।
<laughs> I did nothing for that. The Lord says, rejoice not in what you did for God,
प्रभु ने कहा, तुमने जो परमेश्वर के लिए किया उसमें आनंद मत मनाओ,
but in what God did for you.
बल्कि परमेश्वर ने तुम्हारे लिए क्या किया उसमें आनंद मनाओ।
It is a great word to my heart.
मेरे हृदय के लिए ये एक अद्भुत वचन था।
Don't rejoice in what you have done for God,
तुमने परमेश्वर के लिए क्या किया है इसमें आनंद मत मनाओ,
but rejoice in what God has done for you, for which you never deserved anything, you never
बल्कि परमेश्वर ने जो तुम्हारे लिए किया उसमें आनंद मनाओ, जिसके लिए तुमने कभी कुछ किया नहीं, तुम उसके योग्य नहीं थे।
did anything, He did it for you.
तुमने कुछ नहीं किया, परमेश्वर ने वो तुम्हारे लिए किया है।
It's a self, it's a God-centered life, what He did.
ये एक परमेश्वर केंद्रित जीवन है। परमेश्वर ने क्या किया?
If my mind is always on what I have done for God,
अगर मेरा मन निरंतर इसी पर लगा है कि मैंने परमेश्वर के लिए क्या किया है,
it's self-centered.
वो स्वयं में केंद्रित है।
To be God-centered, I'm thinking more in terms of what God did for me.
परमेश्वर केंद्रित होने का मतलब है मैं ज्यादा इसलिए सोच रहा हूं कि परमेश्वर ने मेरे लिए क्या किया।
See, that puts us all on the same level.
अगर ऐसा है तो फिर वो हम सबको एक ही स्तर पर लाता है।
If I rejoice in casting out demons, I'm better than all the other people who haven't cast out demons. And even if you have cast out demons, we count how many did you cast out and how many did I cast out. I can
अगर मैं दुष्ट आत्माओं को बाहर निकालने के लिए समझने लगूं कि मैं बेहतर हूं, तो फिर मैं उन लोगों से, अ, अगर मैं इसमें आनंद करूं कि मैंने दुष्ट आत्माओं को निकाला है, फिर मैं उन सारे लोगों से बेहतर हूं जिन्होंने दुष्ट आत्माओं को कभी नहीं निकाला। और अगर किसी और व्यक्ति ने दुष्ट आत्माएँ निकाली भी है, फिर हम तुलना करने लगते हैं कि तुमने कितनी दुष्ट आत्माएँ निकाली, मैंने कितनी दुष्ट आत्माएँ निकाली, और फिर मुझे लगेगा कि मैं तुमसे बड़ा हूं, तुमसे बेहतर हूं।
be superior to you.
How many sins have you overcome and how many sins have I overcome? And there's always competition, even in these spiritual things.
कितने पापों पर तुमने विजय पाया, कितने पापों पर मैंने विजय पाया, और इन आत्मिक बातों में भी निरंतर एक प्रतियोगिता हो जाती है।
But <laughs> when it comes, it's God's written my name in heaven. What did I do? And God's written your name in heaven. Oh, brother, we are equal.
पर जब बात आती है कि आपका नाम स्वर्ग में लिखा गया है या मेरा नाम स्वर्ग में लिखा गया है, तो उसमें हमने क्या किया था? कुछ नहीं। फिर हम सब समान हो जाते हैं।
Well, how can we be equal? I am 55 years a believer and you were converted yesterday.
हम कैसे समान हो सकते हैं? मैं पचपन वर्षों से एक विश्वासी हूँ, तुम्हारा तो कल ही नया जन्म हुआ और उसके बावजूद हम समान हैं।
And we are equal. That's it.
हाँ, वही
That's the kingdom of heaven.
वही स्वर्ग का राज्य है।
You, do you like to be there in this kingdom where
क्या आप इस स्वर्ग के राज्य में होना चाहोगे, पसंद करोगे?
you've been a believer for 50 years and God puts you on the same level as the guy who was converted yesterday?
जहाँ अगर आप पचास वर्षों से मसीही हो, विश्वासी हो, उसके बावजूद जिसका कल नया जन्म होता है उसको और आपको परमेश्वर एक ही स्तर पर रखता है।
That is the kingdom of heaven.
वो स्वर्ग का राज्य है।
Both rejoicing, not in what we did for God,
दोनों आनंद मनाते हैं, इसमें नहीं कि हमने परमेश्वर के लिए क्या किया,
but what God has done for us.
बल्कि परमेश्वर ने हमारे लिए क्या किया।
And I'll tell you something.
और मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं,
When we get to heaven,
जब हम स्वर्ग जाएँगे,
if you get there, we will, <laughs> you will get there if you are centered in God, that is for sure.
अगर आप वहाँ जाओ तो आप जरूर वहाँ जाओगे अगर आप परमेश्वर में केंद्रित हो तो, वो निश्चित है।
If you're centered in yourself, I don't know.
अगर आप अपने आप में केंद्रित हो फिर मैं नहीं जानता,
But when we get there, we will discover
पर जब हम वहाँ जाएँगे तब हम पाएँगे
that everybody is praising, Lord, because of you, because you died, we are priests.
वहाँ स्वर्ग में हर एक व्यक्ति परमेश्वर की स्तुति कर रहा है। वो ये कह रहा है कि प्रभु आपके वजह से, आपके मृत्यु के वजह से आज हम याजक हैं।
We're not counting how many demons Paul, Peter cast out and how many demons Paul cast out and what did this guy do and what did that guy do. That's all here on this earth.
हम स्वर्ग में गिनती नहीं कर रहे कि पतरस ने कितनी दुष्टात्माएँ निकाली, पौलुस ने कितनी दुष्टात्माएँ निकाली, इस व्यक्ति ने क्या किया, उस व्यक्ति ने क्या किया। नहीं, ये सारी चीजें पृथ्वी पर है केवल।
In all the reports people send, and we've planted churches here and we've done this, that, and the other.
और लोग सारे अलग-अलग रिपोर्ट भेजते हैं कि हमने इस जगह में कलीसिया स्थापना की, हमने ये किया, वो किया।
There it is, Jesus died for us,
स्वर्ग में केवल यही है कि यीशु हमारे लिए मरा।
puts me on the same level as a new convert.
फिर एक नया जन्म पाया हुआ व्यक्ति उसी के स्तर पर वो मुझे ले आता है।
What about what we did for him? Well, we did it out of gratitude.
फिर उसका क्या जो हमने उसके लिए किया, हमने उसके लिए जो कुछ किया वो हमने कृतज्ञता के द्वारा हमारा धन्यवाद व्यक्त करने के लिए किया।
We don't take any credit for it.
उसके लिए हम कोई श्रेय नहीं लेते,
Because I was forgiven so much,
क्योंकि मैंने इतनी क्षमा पाई थी इसलिए मैंने ज़्यादा प्रेम किया।
loved much. That person was forgiven little, at least he thinks he was forgiven little, so he did little.
वो दूसरा व्यक्ति जिसकी कम क्षमा हुई है या वो वो सोचता है कि उसने कम क्षमा पाई है, उसने थोड़ा ही प्रेम किया, थोड़ा ही किया।
It's a tremendous thing when our life is, uh, you know, the struggle, a lot of the struggle in our Christian life is because we are trying to live this new covenant life centered in ourselves.
ये समझना एक अद्भुत बात है क्योंकि हमारे मसीह जीवन में बहुत ज़्यादा जो संघर्ष है वो इस वजह से होता है क्योंकि हम ये मसीह जीवन जो है अपने आप में केंद्रित होकर जीने की कोशिश कर रहे हैं
It just doesn't work.
और वैसे तो वो काम ही नहीं करेगा।
All that effort is wasted. It's like a
वो जो सारे परिश्रम हम लेते हैं वो सब व्यर्थ हो जाते हैं।
story I heard of a man who was crossing one state to another. There was a river between this state and the other state, and
और मैंने एक कहानी सुनी थी कि एक व्यक्ति जो था इस नगर से, इस राष्ट्र से दूसरे राष्ट्र में जा रहा था और बीच में एक नदी थी
in this state they had prohibition. That means you couldn't drink any alcohol and wine and all that, but across the river on the other state, you could go and drink. So this
और इस राष्ट्र में जो था वहाँ जो थी अ, कोई भी नशीली चीज़ नहीं मिलती थी, वो अ, वहाँ दारू नहीं मिलती थी, इसलिए अगर कोई पीना चाहे तो वो दूसरे राष्ट्र में जाकर पीता था।
guy got into his little rowing boat and went across to the other side and
और ये व्यक्ति अपनी छोटी नाव में बैठकर नदी पार करके उस दूसरे राष्ट्र में गया
tied his boat there and went and had a big drink and enjoyed himself thoroughly and
और उसने अपनी नाव वहाँ बाँध दी किनारे पर और फिर जाकर वो बहुत अच्छे से उसने पिया और अपने आप वो उसका आनंद उठा रहा था और वो न, न, उस उसने नशा किया वहाँ
came back to the boat drunk
और वहाँ वो बिल्कुल दारू पीकर वहाँ नशे में वापस अपनी नाव के पास आता है।
and started rowing back to his home.
और जब वो वापस अपने घर पर निकलता है अपनी नाव में
<laughs> And he didn't seem to be moving.
और उसे लगा कि वो हिल ही नहीं रहा, मानो उसी जगह पर है,
He rowed and rowed and rowed and rowed. And when daylight came,
और वो चलाते रहा, चलाते रहा, चलाते रहा, पर वो कहीं जा ही नहीं रहा था। और जब दिन निकला, सुबह सुबह हो गई,
he discovered his boat is still tied to the tree.
उसने पाया कि उसकी नाव जो थी वो अब भी पेड़ से बंधी हुई थी।
A lot of Christian activity is just like that.
कई मसीही जो गतिविधियाँ हैं वो बिल्कुल ऐसे ही होती है।
I'm doing this for the Lord and that for the Lord, and I'm doing this, I'm going here, I'm giving money, I'm giving this, but
मैं प्रभु के लिए ये कर रहा हूं, मैं प्रभु के लिए वो कर रहा हूं, मैं पैसा दे रहा हूं, मैं ये कर रहा हूं, वो कर रहा हूं,
my life is still centered around myself.
पर मेरा जीवन अब भी मुझमें ही केंद्रित है।
Snap that.
उस उस लगाव, उस जुड़ाव को काट दीजिए
And a little bit of effort can take you a great distance.
और फिर थोड़ा प्रयास करने पे भी आप बहुत लंबा रास्ता काट सकोगे।
This is the Christian life.
ये है मसीही जीवन।
It all depends on whether I've cut that thing that ties me
ये सब निर्भर होता है मैंने क्या वो जो आ, मेरा मैं जहाँ जुड़ा हुआ था उस लगाव को मैंने जहाँ मैं बंधा था क्या मैंने उसे काट दिया है क्या?
to a self centered life.
एक स्वयं में केंद्रित जीवन से उस उस मैं जब बंध गया था मैंने उसे काटा है क्या?
It's not a theory, my brothers and sisters.
मेरे प्रिय भाई और बहनों ये केवल कोई विचार या बौद्धिक ज्ञान नहीं है।
This is what the story of the elder son and the prodigal son is.
और उड़ाऊ पुत्र और उस बड़े पुत्र की यही तो कहानी है।
Two sinners centered in themselves.
दो अलग अलग पापी जो अपने आप में केंद्रित थे।
Till a day came in one of them where he said, I'm finished.
जब तक कि एक दिन आया उसमें से एक जो पापी था वो कहता है कि नहीं अब मैं खत्म हो चुका हूँ।
It's true, I'm coming back, still a bit centered in myself because
हाँ ये सच है कि अब भी मैं थोड़ा अपने आप में केंद्रित हूँ इसी वजह से मैं अपने पिता के घर में लौट रहा हूँ
I want food.
क्योंकि मुझे खाना चाहिए।
Now give me bare necessity, that's enough.
मुझे बस जो पर्याप्त है मेरी आवश्यकता के लिए जो थोड़ा सा चाहिए वो मुझे दे दो वो ही पर्याप्त है।
But it's in a different spirit.
पर अब वो एक अलग आत्मा से आ रहा है।
I don't deserve anything.
अब वो इस आत्मा से आ रहा है कि पिता मैं किसी बात के योग्य नहीं।
First, there was a sense of I deserve.
पहले उसके अंदर ये एक इच्छा थी कि उसके अंदर ये भावना थी कि नहीं मैं इस बात का हकदार हूँ मैं इसके लायक हूँ।
Now there's no sense of deserving. I want to ask all of you, brothers and sisters,
अब उसके अंदर ये बिल्कुल भी भावना नहीं है कि वो किसी चीज़ के लायक है या वो किसी चीज़ का हकदार है। मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ मेरे भाई और बहनों,
when you come to God,
जब आप परमेश्वर के पास आते हो
do you have a sense I deserve this
क्या आपके अंदर ये एक ऐसा विचार होता है कि नहीं मैं इसके हकदार हूँ, मैं इसके योग्य हूँ,
because I've served you so many years?
क्योंकि इतने वर्षों से परमेश्वर मैंने तेरी सेवा की है?
Or do you say, Lord, I deserve nothing?
या आप कहते हो कि प्रभु मैं किसी बात के योग्य नहीं हूँ, कोई कोई चीज़ पाने के मैं लायक नहीं हूँ।
If you give me what I deserve, it is hell.
अगर आप मुझे वो दो जिसके मैं योग्य हूँ, जिसके मैं लायक हूँ, तो वो नर्क होगा।
Everything is God's mercy. Thank
बाकी सब तो परमेश्वर की दया है।
you. I'm a child of God. I'm,
धन्यवाद, मैं परमेश्वर का एक पुत्र हूँ,
but it's not because of anything in me.
पर इसलिए नहीं कि मेरे अंदर क्या है उस वजह से नहीं।
I don't have low self esteem saying, oh, I'm a worm or no, no, no. I'm a child of God, but I don't feel I, de- I got it because I deserved it. It's
ये नहीं कि मैं अपने आप के बारे में बहुत ही कम सोचता हूँ, मैं अपने आप को तुच्छ जानता हूँ कि मैं तो बस एक कीड़ा हूँ। नहीं नहीं नहीं, मैं परमेश्वर की संतान हूँ, पर जो कुछ मेरे पास है मैं उसके योग्य नहीं था, मैंने परमेश्वर से उसे पाया, वो मैंने मुफ्त में पाया है।
free.
That puts me on the same level as others. All of you who have a problem with pride,
और वो फिर मुझे बाकियों के ही स्तर पर रखेगा। आप में से जितने लोगों को घमंड के साथ समस्या होती है,
looking down on others,
आप दूसरों को तुच्छ जानते हो,
feeling that you're superior,
आपको लगता है कि आप दूसरों से बेहतर हो,
despising others because they're not so cultured or not so educated or not so gifted or a different language or culture or something like that.
दूसरों को तुच्छ जानते हो, क्योंकि वो आपके जैसी संस्कृति नहीं रखते, आपके जैसे उनके पास कुशलताएँ नहीं है, उतने वरदान नहीं है, या आपकी भाषा उनकी भाषा अलग है, या ऐसी कोई भी बात होगी,
You need to get some light on this. You need to cut that tree, to cut the rope that's tying your boat to the tree, the self-centered life.
फिर आपको इस विषय पर ज्योति मिलने की आवश्यकता है। आपको उस रस्सी को काटने की जरूरत है जिसके वजह से आपकी नाव उस पेड़ से बंधी है। इस स्वयं में केंद्रित जीवन की रस्सी को काटने की आपको जरूरत है।
You learn to value all the brothers quite easily. It won't be a struggle anymore.
फिर सारे भाइयों को बहुत ही आसानी से आप मूल्य देना सीखोगे, फिर आपके लिए ये संघर्ष नहीं होगा।
Many problems in your life will be solved when you see the root of sin is self-centeredness.
आपके जीवन की कई समस्याएँ जो है वो हल हो जाएँगी जब आप देखोगे कि पाप की जड़ स्वयं में केंद्रित होना है, खुद में केंद्रित होना है।
Many problems between husband and wife, I'll tell you, it's only because two self-centered people are trying to live together.
पति पत्नी के बीच कई समस्याएँ हैं जो वो इस वजह से आती है, मैं आपको बताता हूं, क्योंकि दो स्वयं में केंद्रित लोग हैं जो एक साथ जी रहे हैं,
There's bound to be problems.
फिर तो समस्या होनी ही है।
That's why Jesus said the only way is take up the cross. Take up the cross means put that self to death.
इसीलिए यीशु ने कहा कि इकलौता तरीका है क्रूस उठाओ। क्रूस उठाने का क्या मतलब है? अपना स्वयं का जो जीवन है उसको मार दो।
There's only one throne in our heart.
हमारे हृदय में केवल एक ही सिंहासन है,
Either self is there or Christ is there.
या तो हम स्वयं वहां है या तो यीशु वहां है।
And when Jesus said, put, take up the cross, he meant put that self to death and put me on the throne of your life.
और जब यीशु ने कहा अपना क्रूस उठाओ, वो कह रहा था कि अपने स्वयं को मार दो और अपने जीवन के सिंहासन पर मुझे रखो।
So that your thought thinks about not about how did treat people treat me, or did people respect me, or he should be doing this, or she should be doing this.
फिर आपके विचार ये नहीं होंगे कि उसने मेरे साथ कैसे बर्ताव किया, उसने मेरा आदर किया या नहीं, उसने ये नहीं किया, उसने वो नहीं किया, ये सब विचार आपके नहीं होंगे।
But Lord, I want to glorify you in my life. Hallowed be your name.
पर आपके विचार होंगे कि प्रभु मैं अपने जीवन में तेरे नाम को महिमा लाना चाहता हूं, तेरे नाम को, तेरा नाम पवित्र माना जाए प्रभु,
Your kingdom come.
तेरा राज्य आए।
All the unrest
ये सारी जो बेचैनी है आपके मन में,
in our life is only because self is in the center.
हमारे जीवन की सारी बेचैनी इस वजह से होती है क्योंकि स्वयं हमारे जीवन के केंद्र में है।
In heaven, there is no unrest because God is in the center.
स्वर्ग में कोई बेचैनी नहीं है क्योंकि परमेश्वर स्वर्ग के केंद्र में है।
The world is full of unrest because in every heart, self is in the center.
इस संसार में बेचैनी, इस, ये पूरा संसार बेचैनी से भरा हुआ है क्योंकि स्वयं जो है वही सबके हर एक जीवन में केंद्रित है। हर एक जीवन स्वयं में ही केंद्रित है इस वजह से।
Your home will be full of unrest as long as two self centered people live there. At least
आपके घर में बेचैन, बेचैनी ही बेचैनी होगी अगर आ, आ, दो स्वयं में केंद्रित लोग एक साथ वहाँ जी रहे हैं तो।
if one of them is willing to die, there will be peace.
कम से कम उनमें से अगर दो में से एक व्यक्ति भी मरने के लिए तैयार हो जाए फिर उस घर में शांति होगी।
If both are willing to die, ah, it'll be heaven.
अगर दोनों मरने के लिए तैयार हो फिर तो स्वर्ग होगा, वहाँ संगति होगी।
There'll be fellowship. The same thing in a church.
वही बात कलीसिया में भी।
We want to gather together people
हम ऐसे लोगों को इकट्ठा करना चाहते हैं
who do not want to live a life centered in themselves,
जो अपने आप में केंद्रित ऐसा जीवन नहीं जीना चाहते, पर परमेश्वर में केंद्रित होकर।
centered in God. Let's bow before God in prayer.
हम परमेश्वर के सामने प्रार्थना में सिर झुकाएँगे।
Heavenly Father,
स्वर्गीय पिता,
we don't want to just understand these things.
हम केवल इन बातों को समझना नहीं चाहते।
Clever minds can understand these things very quickly
बुद्धिमान जो मन है वो बहुत ही जल्दी इन बातों को समझ सकते हैं
and think they have got it.
और उन्हें लगेगा कि उन, वो समझ गए हैं, वे पा, उन्होंने कुछ पा लिया है।
Lord, bring us into the reality of it in our daily life
प्रभु, प्रतिदिन के जीवन में इसकी वास्तविकता में तू हमें ले आ,
where Christ is truly the center,
जहाँ मसीह वास्तविकता में हमारा केंद्र स्थान है,
where the glory of Christ's name is the passion of our heart and
जहाँ मसीह के नाम की महिमा वही हमारे हृदय की लालसा है, वही हमारे हृदय की इच्छा है,
doing your will to the best of our knowledge becomes our ambition.
और तेरी इच्छा हमारे ज्ञान के अनुसार सबसे अच्छे से करना वही हमारी महत्वाकांक्षा बन जाए।
Lord, open our eyes to see this simple secret.
प्रभु, हमारी आँखें खोल दे कि इस साधारण रहस्य को हम देख पाए।
Show us the root to which you seek to lay an axe every day.
हमें वो जड़ दिखा जिसके ऊपर तू कुल्हाड़ा रखना चाहता है प्रतिदिन।
And help us to take up the cross
हमारी सहायता करके हम अपना क्रूस उठाए और मरे और तेरे पीछे चले।
and die and follow you. We pray in Jesus' name. Amen.
यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन।